नमस्ते, आज हम बनाने जा रहे हैं Kaveer's Kitchen में खिचड़ी। नाम सुन के भागना नहीं, बहुत ही टेस्टी है। मतलब इतनी टेस्टी है कि आपके साथ साथ आपके बच्चे भी खा लेंगे, मतलब कि डबल फ़ायदा। और ये बता दूँ कि ये नॉर्मल खिचड़ी नहीं है, ऐसी वैसी मल्टीग्रेन वाली है। तो देखते हैं मैं उसमें क्या-क्या डालती हूँ, स्टार्ट करें।
खिचड़ी बनाने के लिए हम लेंगे पहले चावल। तो चावल एक चौथाई कप ले रही हूँ मैं। उसके बाद जितनी दालें डालूँगी वो दालें दो तीन चम्मच, दो तीन चम्मच ही डालूँगी, क्योंकि मैं पांच टाइप की दालें ले रही हूँ ना। अगर हम एक चौथाई कप डालते हैं सबको तो बहुत ज़्यादा हो जाएगी, इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा ही अमाउंट डालेंगे। तो पांच टाइप की दालें डालेंगे, जिसमें है मूंग दाल, तुअर दाल, ये है चना दाल, और फिर डालेंगे दो तीन चम्मच मसूर दाल, दो चम्मच उड़द दाल। तो ये सारी दालें ना मैंने बिना छिलके वाली ली हूँ। अगर आपके पास छिलके वाली है तो वो भी आप ले सकते हो, सबके टेस्ट के अकॉर्डिंग है। किसी को छिलके वाली अच्छी लगती है, किसी को बिना छिलके वाली। मुझे वैसे छिलके वाली अच्छी लगती है, लेकिन मेरे पास ना छिलके वाली नहीं थी, इसलिए मैंने बिना छिलके वाली ली हूँ। वो जो खेतों में, अ, उगती है ना, खुद के खेतों में, जिसके घर में होगा, तो अगर आप उगाते हैं और खुद ही चक्की में पिस बनवाते हैं दाल, तो वो दाल लेंगे तो और भी बढ़िया टेस्ट आता है उससे। तो इसे हमने धोकर अच्छे से आधा एक घंटा भीगने देंगे, क्योंकि बहुत सारी टाइप की दालें हैं ना, उन्हें भीगने में टाइम लगता है। अब हम कुकर गर्म करेंगे, उसमें डालेंगे घी या तेल। तेल जब गर्म हो जाए उसमें आप तेज़ पत्ता डाल लीजिए, फिर डालेंगे जीरा, काली मिर्च और लौंग। मेरे पास अभी बड़ी इलायची नहीं है काली वाली, इसलिए मैंने नहीं डाला, अगर आपके पास है तो वो भी डाल सकते हैं। फिर डालेंगे कटे हुए प्याज, थोड़ा देर पका लें। फिर इसमें डालें आप अदरक लहसुन। अदरक लहसुन का मैं पेस्ट डाल रही हूँ, मेरे पास अभी ताज़े वाले नहीं है, अगर आपके पास ताज़े वाले हैं तो वो डालिए, क्योंकि ताज़ मैं अक्सर ताज़े जब मेरे पास अवेलेबल होता है और मेरे पास टाइम होता है तो मैं ताज़े वाले ही यूज़ करना पसंद करती हूँ, उसमें बढ़िया टेस्ट आता है। फिर मैंने डाला है हरी मिर्च बारीक कटी हुई। प्याज जब अच्छे से पक जाए तो इसमें हम सूखे मसाले डालेंगे, जिसमें है हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। जब आप सूखे मसाले डालें तो फ्लेम को थोड़ा सा धीमा कर लें, नहीं तो मसाले एकदम से जल जाते हैं। और थोड़ी देर हम इसे पकाएंगे, जब हल्के से ये पक जाए तो उसके बाद हम बारीक कटे हुए टमाटर डालेंगे। टमाटर की प्यूरी भी आप डाल सकते हैं, मतलब पिसे हुए टमाटर भी डाल सकते हैं। और इसे हम टमाटर को पका लेंगे अच्छे से। टमाटर पक जाए, लास्ट में डालिए आप नमक और फिर धुली हुई धुली हुई दालें डालेंगे। तो ये द-, दालें जो आप पंचमेल दाल सुने होंगे ना, जिसका दाल बनती है तड़का वाली, बहुत टेस्टी लगती है। उसी तरीके से ये पंचमेल, अ, दालों से बनी हुई खिचड़ी है जो बहुत ही टेस्टी लगती है। इसका टेस्ट ना नॉर्मल जो हम खिचड़ी बनाते हैं ना, मूंग वाली और चावल वाली, उससे बहुत ही बढ़िया आता है। तो ऐसे मैं आजकल यही बनाती हूँ, क्योंकि मेरा बच्चा भी बहुत चाव से खा लेता है ये। फिर इसमें हम डालेंगे पानी। पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालिए खिचड़ी के हिसाब से। मेरा कुकर तो छोटा है तो मैं थोड़ा बहुत ज़्यादा पानी नहीं डाल पाती हूँ इसमें।
अब डालेंगे हम आधा चम्मच करीब गरम मसाला, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पकाएंगे तीन चार पाँच सीटी तक। मतलब जितने में आपके कुकर में अच्छे से खिचड़ी पक जाती है उतनी सीटी लगा दीजिए। मेरे कुकर में चार पाँच सीटी में बहुत अच्छे से पक जाती है। वैसे खिचड़ी ना जब बहुत अच्छे से चावल और दाल गल जाता है ना तो ही अच्छी लगती है। तो इसे हम अच्छे से पका लेंगे। ये खिचड़ी ना बहुत ही टेस्टी लगती है, आप ज़रूर बनाइएगा इसे। तो देखिए बन गई है। थोड़ा सा मैंने पानी कम डाला है ना, इसलिए बहुत गाढ़ी है, लेकिन बहुत अच्छी लगती है। अगर आपको थोड़ा पतला अच्छा लगता है तो आप इसमें गर्म पानी डालकर अलग से ऐड कर सकते हो, अगर आपके में भी कम पानी डल गया है तो। हरी धनिया पत्ती डाली है मैंने। उसके बाद तड़का लगाएंगे, घी गर्म करेंगे, उसमें डालेंगे हम राई और हींग। जब भी आप हींग और घी का तड़का लगाते हैं ना तो ढक्कन को तड़का लगाने के बाद कुछ सेकंड के लिए बंद कर दें। इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाता है खिचड़ी में या दाल में, जिसमें भी आप तड़का लगा रहे हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो ये गर्मा गर्म सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही प्यारी खिचड़ी है। आपके बच्चे भी ना बहुत प्रेम से खाएंगे। ज़रूर बनाइए, पसंद आए तो शेयर करें।